हेलो दोस्तों वेलकम टू माई चैनल तो देखिए यह रही पतंग जो हम पार कराने वाले और यह रहा वाई वाला मंझा तो आज दोस्तों हम इसका टेस्ट लेने वाले हैं मतलब यह कैसा उड़ता देख कर लड़ा कर बताएंगे आप लोगों को यह दिखाएंगे तो भाई देखते रहे हैं पूरा वीडियो जरूर देखिए इस वीडियो में मैंने सबसे ज्यादा दोस्तों पेज लड़ाए हुए हैं तो भाई इस वीडियो मैंने बहुत पेज लड़ाया और बहुत मज़ा आया काफी अच्छा रिजल्ट दिया मंझे ने तो देखिए हम पतंग सबसे उपरवारी रील के थे पर्चे गिर चुके हैं तो यह देखिए हम जल्दी से पतंग पार करा लेते हैं और आप लोग इंज्वाय करिए यह देखिए आगे आज काफी पतंगें उड़ो रही हैं दोस्तों और यह पूरव से पस्चिम की तरफ हवा चल रही है मेरे घ तो अभी हम पार करा रहे हैं तो देखिए वह आने लगा है थोड़ा सा महर पतंग पार कराएंगे तो देखिए हमारा पेश दोस्तों नीचे गाएगा तो आपको बैक्ग्राउंड में ट्रैफिक और मेरे तोते की आवाज हैं सुनाई दे रही होंगी सायद तो यह देखि यह देखिए और मारा मारा और यह देखिया ओर और फट्रलय ह Training को में ड़ोनें पतंग करने मोले को है उसने नहां मेरी पतंग कर दी ओर दोस्तों दोस्तों यह दोस्तों घृज तो प्रила तो बैस ब्रमों में यह होताओ दोनो में पक्रने प्ट्र में अच्र कढ गई हैं त तो बाई यह कोई आम प्लेयर नहीं थे जिन्होंने अभी हमसे पेज लडाया और वाई हम कैमरा सही कर रहे थे लडा लिए तो आप है नया दिन तो यह देखिए यह रही दूसरी पतंग हम फिर से वही बचे हुए मंझे से लड़ाएंगे से और आप लोग बताईए आप लो जो मैं बता रहा हूं वह जो नहीं पानिक पतंग से लड़ाया था वह कोई आम प्लेयर नहीं है वह क्लब के रिटायर प्लेयर है उनकी एज कम से कम 65-70 है अब आप लोग समझ पा रहेंगे जो सोमेन गो संकल है काइट फ्लेयर दिल्ली भाली बाई उनसे भी ज्यादा एज के हैं तो आज दोस्तों जो हवा है अब हवा आ गई है नौर्थ की साइड साउथ से नौर्थ की साइड तो यह देखिए हम पतंग लड़ा रहें और जो अब हवा है तो भाई उनक घर की तरह जो कलब वाले प्लेयर हैं तो भाई आज हम कोसिस करें कि उनसे लड़ाया और से बदला ने तो यह देखिए हमारी पतंग उठती हुए और उनकी पतंग देखिए नीचे से आती हुए दोस्तों और वह काफी उम्र दराज है तो फसा कर गई लड़ाते हैं तो आप लोग कमेंट भी की जल्दी जल्दी से कि आप लोग किस टॉपिक पर वीडियो तो उन्हें प्रावबलम नहीं होगी आराम से उन मेरीपतंग काच पाईए और वाई निचे से लड़ा दूंग भाई ओई हुए ने चोटी पतंग है उपर से उनकी बड़ी पतंग काथ ही देंगे आराम से और वह भी आगे है वह तो भाई इनसे पैज अभी नहीं लड़ तो यह देखिए हम भर रहा है उपर से लफट साइड वाला जो है हमारे वह नीचे से आएगा तो अब यही देखिया हमने घरा और वरा देखिया वह उसने पतंग उठा करके दिया और मारा मारा उसने बार वारी लेकिन दोस्तों जोल की वज़े से पतंगों में पेच नहीं लगपाया देके उसने पतंग बचा लिए फिर से उठा करके आता हुआ दोस्तों तो भाई पेच निकल चुका है और हम फिर से पतंग फेरेंगे और लडाएंगे देखिए उपर से हम पतंग फिर से गुमा मारा मारा ही हमने और यह देखे दोस्तों मैंने उसकी पतंग काड़ दिये ऊपर उचल करके जाती हुई उपर से लड़ाने मौका देर हमने पूरी पतंग पटकी दोस्तों और थोड़ा हवा भी तेज चल रही है देखे हमने पूरी पतंग पटक दिये यह देखे हम हलके घ्टके चलाते हुए ताकि अंकल यह जो लमारा ना खीच ले तो यह देखे साएस साथ आप लोगों पतंग दीख रही हूं दोस्तों अभी जब पेज पर बिल्कुल क्लियर आ जाएंगा मैं सरकल्ड सो कर दोंगा तो यह देखे हमने पतंग उठा लिए फिर से और इखे अब मैने सरकिल्स ब्लू मेरी और रड़ में अंकली की है तो यह देखिए हमने पतंग दी मुड़ा बनाकर यह देखिए अंकली ने मारा और कड़ गए तो आप लोगों साहिए ना समझ पाएं फिर से रिवाइंड करके देख लीजेगा अंकली नीचे से थे फिर भी वह उपर से आगए डबल क स्क्रीन पर आप लोग देखिए गा तो ज्यादा मजा आएगा आप लोगों देखने में और यह देखिए एक पिद्ध पनी वाला भाई मेरी सद्धी मार रहा है तो देखिए वाई एक और पेच आ चुका है आगे और यह देखिए मैंने जूम कर दिया ब्लू पे मेरी एर यह देखिए काफी पतंगे लड़ रही आगे तो भाई हमने वीडियो वहीं पर रोक दी थी यह देखिए वह पतंग और मंजा देखिए ब्राउन वाला बीच बीच में ब्लैक है तो भाई मैंने अंदेले में भी इस पतंगे तीन-चार पेच काटे और कल भाई मैंने पर तीला टेच किया यह देखिए आपको दिक राओगा दो हैं तो भाई इसके क्या बेनिफेट हैं और क्या लॉस हैं तो भाई मैं वह अगर आप लोग कमेंट करोगे तो मैं बता दूंगा नहीं तो कोई बात नहीं थैंक यू फॉर वाचिंग वीडियो